कि देखो सुपर्णन साब ने हुकम दिया आए कि अगर कल तक किस मम केस के बारे में सुम पता नहीं लगा सके तो इस केस से अलग कर दिये जाओगे यह आवाज जो आपने सुनी है डिवंगत स्रीक्रश्न चोपला की आवाज है जो अब न सुनी जा सकेगी लेकिन वो हमेशा हमारे साथ रहेंगे हमेशा अपनी अमर कृतियों के जरीए उनका पहला चित्र था हीरा मोती सुन्दर अनमोल कृति दूसरा चाठ दिवारी भावनाओं से भरपूर और तीसरा चित्र जो उन्होंने बड़ी उमंत से शुरू किया था मुन्शी प्रेम मुन्हों एक जो ऑता है त Dad प्राइब टॉझा ड्राइब जाओ हाओ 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 हाओई कर दो अभर्डा टाहिं पुर्ट मात बाइबा हुआ। कर दोड़ने कि अपार रहा है रहा है मार्ट माटागी जे मार्ट माटागी जे मन्ने मन्ने लुआ से सड़े! आप खर बेज ये आएंडर मैनी की 25 तारीफ से को जरूर बुरवा लिए और ये 25 रुपे आपको आदा रखके बने होगा है मुंशी जी हमारे किस की निकल नहीं मिली अभी तक है मुंशी जी बहुत बुरी है तुम लोग भी तो वक्त ढाल किया है तो कामका उज में देर हो कि मुशीजे कहें खायर कोई बात नहीं कल आजाना बिल जाए जरा जल्दी आजाना मुंशी जी बन देगे मुंशी यार भी है मुझत को अरम सार्थ थें तो कभी ऐसी कुष्भ मत करने बहुत आपकेश ज़ो अँड़ी आजए तो समय का आरा मुंचे जगी सुबाग चीटबसे आराना बाय वह जवागी आगे है आप? जिए रमान आप आप आया? नहीं उसका खाना उठा कर रख दूंगी वो तो देर से ही आएगा हाँ देर से आना तो उसका मामूल बन गया है बबुजा मुट जाए? हाँ बटा उठो मैं भी उठ रहा हूँ नहीं एक पूरी और लो जिनी बस अरे कहां जा रहे हो तुम दोनों अरे आप लोके कुली करके जा बटा दिएखिये ना अबर अरे कभी परदी लिया करो दो अच्छा खेल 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 जब देखो बटा कि खेल किना इनने कुछ सुछता ही नहीं अधी इन्हें क्या कर रेई हो तुनके तो तिन है खेल के मुझे तो शोच लोज भड़े के, उसने ठन खरले के, उसका क्या बनेगा बनेगा क्या बातजी, इन्सान से बंदर थोड़े ही बन जाओगा यहीना जरा होंट लाल हो जाएंगे बस पार ऐसा बढ़िया बनाईए ऐसा बढ़िया बनाईए कि आठ दिन तक मुझ से खुश्बू आती रहे हमरे हाथ का लगल पनवा खाईले तो बहार आजाई हाँ अच्छा बगल जी इसी खुशी में एक सिकर्ट फिलवाई है पासिंग शोग आहा लगल राजा शुक्रिया अबे लोड़े जरा कसके हाद माल क्या छोगनी की तरह फालश कर रहा है हाँ मुझ तो दिखने लगा बाबुजी और के चाहिए ओ यह ले भाग अरे अरे पान खाये सैया हाँ राम आद बाबो पैस वा भूल गएका अरे पैसा देकर तो सभी खाते हैं बिना पैसा दी भी तो खाने वाला चाहिए ना तो आरे यही मर्जी है तो यही ताही ला दो ठुपन वार ले जाए वावा तुमारी अदावे तो मर मिटे हैं चलो तुम हुआ याद करोगे किस राइस से वास्ता-पड़ा था अका नी की जगहा चोनीदो प्लगा यहारा जाया रमजी की जाय राम जी रहे साय तो तुमने मेरा जूता तो नहीं देखा नहीं तो क्या जमीन खा गई उसे मुझे क्या बता तॉाला यहार कमरें अखिल की ची वहात को सथे अजा मेरा नस पर जो से खोड़ने तरूं। यह हुई ना बात? हाहाहा कोने पर? अब तमेज़े की हद होती कि क्या शोर मचारणप्या तुम लगोने अपने पाड़नों का धरभी फ्याल नहीं देखते नहीं दिनेश दारणप दिख रहा है हमारे देश का होने बारा लीडर है किसी जबसे में तक्रीष करने होगी इसे मगर तुम्हें ज़रा भी फ्याल नहीं देश आप बुरा नहीं मानना यार बच्चे हैं माँ कर देना कोई बात नहीं मैं अपने कमरे में चला जाताओ यह अच्छा रहेगा रहा क्यों पतर नहीं तो मेरा जुता क्यों ले गए मेरा कोट क्यों ले गए थे हमें ज्रामे में जाना था सब चोपट हो गया प्यारे इसलिए तो हमें दोस्तानी पीछे हैं साथ पांच की लकडी एक जने का बोच मिल बाट के खाओ पहनो मैं तो कहता हूँ चलो सब मिलके एक एक शूट शिलवा लें हर रोज बदल बदल कर पैना करें सभी सोचेंगे के हर एक आपास चार्जर सूट हैं मगर होगा सिर्फ एक एक क्यों कहारे दा देते हो और के मा की आहाहाहा वह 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 क्या दिमाग पाया है जनाबने अजी पूरे इलाबाद में तो सिर्फ एक ही दिमाग है कमेनल उतार मेरे पतलू मिकाला मेरा उलता तुम कहा हो चारे इलाबाद में धुनी बिटवादी लेके तुमारा पता ही नहीं मेरा जूता यार क्या जूता लगा रखा है देखे नहीं, रुमेश बाबू से बात कर रहा हूँ ये मूसपैलिटी के बड़े अफसर है अगर ये ना हो तो सारे शहर में हंदेरा हो जाए और कहीं गंदी ना लीविंकर पड़ो तुम नमस्ते करो इने बड़े बाबू मेरी बात सुनिये इन्हें बगवास करने दीजिए आप मुझ से कुछ कहना चाहते थे ना शत्रंज नहीं खेलोगे इतना जुरूरी काम और आपने अभी तक नहीं बताया चलिए चलिए नहीं तो पुलीस आजाएगी बाबाई चलो बेटा चल घोड़े चला चला चले क्या चाल चले चलिए अजी किला चलिए तो मुलाजा हो गवर से दिमाग लड़ाई ये ये देखिये शाह है काले घर में अभी यहां से उड़ा और आपके हद पर हुंता हुआ आता आपने बाजो सफेद घर में बैटा आए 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 साब आप मैदान में चलिए चाल मैं देखू चलता हूँ जनाब चलता हूँ कोई जल्दी नहीं है दीरे दीरे चलिए कहीं गगरिया चलक नजाए क्या थाए दीरे चलिए गगरिया चलक नगा ने, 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 ही का ने. चाल! अटाओ आप. आप आए मैदान में, अब चलिए चाल और दिखाईए अपना कवाल, क्या सोच रहे हैं आप, आए आए? है, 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 आच्छी. आप हमेशा ऐसा करते हैं जब हारे लगते हैं तो रह पड़ते हैं जाहिए नहीं खेलता आप से खिरी बड़े बाद वाबु अब मैं आपको कभी निख्ळूब ऑभा वुच्छा में केरता हूं कि अबी मैं करता हुद नहीं करता हूं आधे भाज है जालो अबिदा और इस पढ़ा की आगी आद से आधा किर राधा में हमाना काम होता तो सार के बल जाता और पूरा काम करवादेता मगर यह गुंगरमार चुंगरमार से मेरा क्या वास्ता उन्हें कहो दर मुठी करम करें सारा काम हो जाएगा वह भी हो जाएगी दर काम तो करो अच्छा अगर आप भाउक मैं तो सावांखों पर कर लिए तश्रीफ ले आई आप में लेगा जरूर? हाँ दूरूर मिलोगा लीजी मुंशी जी अजी नहीं नहीं मुंशी जी आप तो जानता ही है रिश्वत मेरे उसूल के खिलाब है इन्हें वापस रखिए जी बाब जी बंदी की हजूर आदाव वह घुंगरमार चुनी का तारा काम हो गया जी हाँ आपका फर्मान बजा लाया हूँ किसल किशोर नाजिर से फर्माईश करती है काफ़ात मिल जाएंगे आप नवादेश आपकी नादाव बड़े खरीक इंसान है नए अफसराए हैं जी हाँ अफसरी हैं इन्ही के लिए काम करता हूँ मैं तो जद साहब हैं जी नहीं, नूरे चश्म है मेरे नूरे चश्म तो हब के साहब जादे हैं परेखोनार हैं शादी शुदा हैं जी नहीं मुंशी जी आपने कोई बहुत बड़ा बेवकूफ देखा हैं जी ठोड़े ठोड़े तो सभी होते हैं सबसे बड़ा बेवकूफ मैं हूँ देखिये ना खोजत खोजत जुग भया और पाउ को साथ जी अजी बेटी के लिए बरतराश कर रहा हूँ और रड़का घर में माजूद मुंशी जी इन्हें तो आप हमारी बलखुरदारी में बेटी जी जी मुंशी जी इसके मुतालिख तो मैंने अभी सोचा भी नहीं लड़का पहले कहीं कामकाज से लग जा है फिर देखी जाएगी अजी कामकाज का क्या घाटा है और लेंदेन की सोचा है तो उस तरफ से मुतमाइन रही है मुंशी जी मेरी तो इकलाती बेटी है मुंशी जी लेंदेन के बारे में बात करना तो मैं बाई से शर्म समझता हूँ तो फिर क्या रहे के सुगर्चियानी लड़की है सूरत सीरत के बारे में आप इत्मी नाम करा लीजिए मुंशी जी आप तो मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं बात ये नहीं है बात दरसल ये है कि वो अब देखे न लड़के की वालदा से भी तो मश्विला कर लेना लाजमी है हाँ हाँ जरूर पूछ लीजिए पर बंदा नवाज ये मश्वरा की है השला की कि यह फाइसला, फाइसला है मैंने तो फाइसला कर लिया के लड़का अमारा हो स्या हाँ ध्याद पा sait अरे वो ज्याद पा पाभू जी भ्यूफ जाे वे वेंगे है ये मिलाई जासर सीजरर लाए पाबुजी, कब तेरे, तो मैं ऐसा उत्रो पाबुजी कि जो मिलेगा तो गुल गाएगी है सच पाबुजी, क्या है? तू बूचे बताओ ना पाबुजी बताओ? ले लिए मैं ऐसा चान सा तुना जेखे आया हूँ कि जो जहां ख़दा हो जाए, उजाना हो जाए जी लीजिये, ये भी रख लीजिये इसे भी रखाड़ी, जी, क्या सुल्जी हुई पसंद है बहुजी की मुन्शी जी, बहुजी को ये दिख़ाजिये जी बड़ी नायाद चीज है बहुजी हाँ हाँ इसे भी रख दो गंगु महाराज एक बार सब्की आखे खुल जाए तक ऐसा चड़ावा हो नहीं जी अजी दिखाओ तो पहले अजी बड़ी नायाद चीज है बहु जी एरे गरे को तो मैं दिखाता है नहीं सब चीज इमन सिर्फ 400 रुप है अजी मुशी जी मेरी म इसो का मुझे घ्र नहीं जी रहने गजीए 2,000 के तो हो गयें जेवर अजी सुनते हो जी इनने समझा दिया है ना अची तरह से आए जी बता दिया है एक हजार आभी देए अए और एक हजार दुरहन घर आई क्या बले रोज चुका देए गे एक मुझे इसमें क्या उसर हो आअ हुआ। वो बैटके बना देंगी क्या, उनके तो बड़ों को भी लाके देना पड़े तो, देख मैं तरकी बताऊं जालपा, जब तक चंद्रहार ना ला दे, तू नोशा वैसे बात ना करी हो, चल चल उसे गुर बता रही है, आप कितने बनवाला ही तीन साल में सुस्राल से, अरे मे मेरी बात छोड़, मेरा खुसम तो मेरी बात ने पुछता मैंने सब कुछ तो बता दिया आपको, हाँ, भूल गया, इस कमरे में कभी इतना उजाला नहीं होता था, पहले हमारे हाँ बिजली नहीं थी, फिर हमने बिजली लगवा ली, बाबुजी तो उस मकान को भी बढ़ना चाहती थी, लेकिन ये हमारे पड़ास वाली है ना, ये ये सुका परासका आपके पांके तने सुनदे ये तने चे जवर को बिच्वा क्यों काई ते देखिये न, आपके जवर तो एक दिन मेरी जान ले लेंगे अरे, तो खून निकलाया ये लांबी फलकें उटके जुकी इसा लगा, जैसे पास बुला रही हूं मैं तो दर गई थी, कहीं सचमुछ ने लग गई हो बहाने से तपनीर बन गई अपनी अच्छा, अगर सचमुछ लग जाती तो क्या करती आप, बोली न मुझे आपसे नहीं बोलना है क्यों? शहजादी ने कहा था जब तक चंद्रहार में लादे इनसे बात ला करना देखे, मुझे तो कुछ भी पता नहीं बाबुजी क्या क्या जेवर ले गए थे बरी में सेवर तो बात है पर असली चीज़ थे ओ, बचट कर गए बाबुजी उनने जमा जोड में बहुत विश्वास है बैंक में इतने पैसे जमा करा रखती हैं कि बस पूछे ही मत अगर वो नहीं मानेगे तो मैं खुद ला दूंगा आपको मुझ पर बखुद रखी मेरी तरफ देखिए क्या मैं जूटा लगता हूँ आपको देखिए न क्यों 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 शैजादी कहती थी मर्तों की तरफ मत देखना उनकी आख में ऐसा ढूना होता है कि दिल खी की तरह बेगल जाता है मेरी आँख में कोई जादू नहीं मेरी आँखों में तो प्यास है देखिये न आपको कसम लगे जादा का रो कहिं जादाशा कहते है सप्चिय। जब से शादी होा यह सुरती है เดिकि ओपर वागए जोरू के पास में जूट बोला जाँ जूट बोला जूट बोला कौन है? मैं मूँ क्या है? भया, तुम्हारा दोस्तों हो रहा थे मैंने क्या दिया, भया घर में नहीं है अच्छा, बहुत हुआ चाकिया, जाओ मेरे कनी? अफो ये लो जो, तीन, चार, पाच्छे अच्छे, अच्छे वा, आच्छे वर च्याना बन गए चलो, एक मुसीवत और टल गए छूटके बोले लगे आप अपने दोस्तों से सच बोलू तो जाना पड़ेगा तो चले जाके जाओ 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 अच्छी बात जाओ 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 एक पल की जुदाई भी नहीं सही जाती मैं जाओ जाहराम जी की मैंने सोशया कारज की घर में सो काम ख्याल पे उतर गया होगा मैं खुद ही चला चलू वो मुशी जी वादा तो आपका ठेल गया अब चाह बताओं गंगू महराज कुछ कहते नहीं बनती अब इसमें मेरा तो दोश नहीं है जी मैं तो खुद पशेमान हूं गंगू महराज मैं आप तकाजे से बड़ा खबराता हूं यू कर लो पिस्तें बाम लो महीने के महीने पहुचा दिया करूंगा चाह महीने में अदा हो जाएगा राम राम ये क्या अनकई कह रहे हो मुशी जी हमें भी भुकतान करना है आपके भरुसे अपने लेंदारों को कॉल दे रखा है अपना तो कारुबार गबान पे ही चलता है कॉल हारे के साख गई मैं तो तस्विया करके आया हूँ पैसे लेके जाओंगा अजी गंगु महराज कहां इतनी छोटी रखम से आपका काम रुपता है कहीं से भी ले सकते हो ये बात तो आप पर भी लागू होती है जी आप कहीं से भी लाकर दीजिए हमें तो पैसे चाहिए आपको इज़त प्यारी नहीं हमें तो प्यारी है अच्छा भाई थोड़ा सा सबर का गूद भाई लो हफते दद दिन में इंतिजाम कर दो जूटी बात मुंशी जी इजद्दार आज में समझ के इतबार किया था आपका अब हीले हवाले न करो हमारी साथ भला मानस तो अंजल नहीं करता कर जा चुका है बिना अच्छी का भू बंगना है कहा इसी छोटी रहां त्याव करता है अच्छी के जगड़ा को रहा है नहीं जगड़ा कुछ नहीं हो न वो चन्ना बांगने वाले है बाबुजी ने एक बार दे दिया अब जब देखू पीछे पड़े रहते हैं अब फिर आगए जो उपर चले आगए देखो जी पगड़ी उतारने के तो मेरी भी आदत नहीं मुझी जी पर गरजबन तो दीवाना होता है कल तक पैसे पहुंच जाने चाहिए वरना मुझे दोस्ट देना चैराम जी की आपका खाना यही लादू पर नहीं मुझे भूख नहीं है आपने सुभे भी कुछ नहीं खाया यू दाना पानी छोड़ देने से सराफ के रुपए थोड़ी यादा हो जाए नहीं मेरी तो कुछ समझ में नहीं आता तो उससे क्या जवाब दू जब शादी करके तो मैं बुरी तरह अपकर किया हूँ जी बहु कुछ जेवर नहीं लोता देखिए जरा पोच के तो देखो ना जी मैं भड़ पाई ये मुझसे नहीं होगा कल बहु आई आज जेवर मांग लें कितना बुरा लगेगा और उस वक्त बड़ा अच्छा लगेगा जब गंगो चार आद्मियों में बिखलील कर देगा मुझे इदर आओ जी जी मुझे बनाया आओ तो नहीं को बनाया है इदर आओ बेटा तुमने नाज तमाशी में 12-13 रूपे उड़ा दिये अब बताओ सर आपको क्या जवाब दिया जाए यह कौन कहता है कि मैंने रुपे उड़ा दिये मैंने तो बाबुजी के होकुम के बगार एक पैसा भी खर्च नहीं किया मैं तुम्हें इर्लाम नहीं देता भाई किया तो मैं नहीं है तब पर यह बला तो आप सर से तलने ही जाए गंगु तो इजट लेने पर तुला हुआ है अब तो यही एक तर्कीब है कि बाकी रूपियों के जेवर रोटा दिये जाए उसे तुम यह करो बेटा बहुसे चार पांच जेवर मांग लो जी नहीं यह कैसे हो सकता है मेरा मतलब है वो खुशी से कब मनजूर करेंगी यही तो मैं भी कह रही हूं इसे जी हाँ देखिये ना रोना दोना शुरू हो जाएगा और घर का परदा लग खोल जाएगा मेरी समझ में यह बात नहीं आती कि बहुसे परदा लखने की क्या दरूरत आज नहीं कल पता तो लगी जाएगा उसे फिर हमने कब कहा था कि हम लग पती हैं अब तो गले में यह खंदा लगा हुआ है कि यह तो कल उस सवेरे उसे रुपए दे दे यह से बल लोटा दे तुम तो बिटा बहुसे साफ साफ कह दो जरावार के लिए रंज होगा हमेशा के लिए रास्ता साफ हो जाएगा नहीं बाबुजी मुझे तो शर्म आती है इसमें शर्क की कौँसी बात है जी जिदिगी में किस पर ऐसे मोके नहीं आते और फिर अपने घर वाली से मांगने में कोई आदमी छोटा नहीं हो जाता बेटा जी मांग तो मैं नहीं सकता, तुम नहीं मांग सकते, तो मैं मांग लेता हूँ नहीं, आप रहने दीजे, जैसे भी होगा मैं खुद दादूगा सारी जहमत मेरे सर पे डालती जब आप जानते थे के एक दिन नौवत आने वादी है तो इसे जैवर ले जाने की जरूरती क्या थी आप जो भी हो, मिल जाएंगे आपको जैवर हाद, बुद्धू कहीं का, अंगोट लाली उंगली पकाली हाँ बाबी बाबी, आपके अंगोटी बड़ी अच्छी है, मुझे दीजे न शर्म नहीं आती, बाबी को देते हैं या उन्से लेते हैं क्यों मैं, यहां क्या कर रहें तुम्दों नों उसमें बिया अच्छी है, हम आप तो नहीं आते हैं, हमें तो बाबी ले आरे जी, हम बाबी के साथ खेल रहे थे जब देखो, खेल, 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 चलो उठो जागार पड़ो, चलो आज बहुत गुसे में हैं, खेरियत तो है खेरियत कहा है, इन घरवालों मिलकर दिमाग बिनना दिया है मेरा क्या कहते हैं? कहते हैं के क्या क्या? क्या कहते हैं? कुछ नहीं यहीं बेकार की बाते हैं समझ गई क्या? क्या कहते होंगे तुलहन के हाथ के महंदी बन गया हो तुम यू देखती हो तो कसम होश भूला देती हो सच यह मेरे लिए लाए हो क्या है? तुम बूचो चन्रहार होगा नहीं लाए न? आज तो फूल लाया था कहते हैं यह प्यार की निशानी होते हैं लेकिन तुम्हें क्यों पसंदाना लगे? तुम तो सुने पर रीजी हो तुम समझते हो मैं सुने के जेवरों की नो की हूँ? वो तो एक जाल होता है तुम्हारे प्यार की निशानी? जी जानचे प्यारी है मुझे तुम्हारी वो जाल हूझे करतकी मैं स्थपम्हारी होता है Ст्थ्य को इस होते रीजे करता है खाल जो जो ले उडता जा झाल जड़ और रहाई जात तंस नाज कर दो तो फिर दो प्राइब है क्वार्ण प्रण पर्ण जो घुट करा दो जो है। पबुची, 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 जोएं, मैं हूँ, पबुची, ये संद्धोखची उठा रहे हूं संद्धोखची? ये क्या कम ही ना हरकत है, इसे क्यो उठा ला रहा हूँ, आप इनके तो फरमाया था? मैंने तखाकरनी को कहा था, शर्म आनी चाहिए तुम्हे, तो रखोंगा बस, अब क्या रखाओगे, देखे गया उसने तो घजब हो जाएगा, वही काम करोगे जिसमें रुस्वाई ही हो, अब खले-खले देखते क्या हो, रदो इसे दरार्ग में और जाकर सोचाओ जाकर साय शर्म कल करी को बस्वाई जाएगे जीजिए हो जाएगे जाता हमी। पापी अभी मुझे हैसा सपना आया, जैसे बुछ जोर मेरे गयने उठाव दिले गया जोर? जोर कासा है? मुझे बूशिटा हो? तो जोर? मे? मे झोरू Ooh जोर जोर जोरू है मेरे चैने, मेरे चैने चोरी हो है मेरे चैने och चैने चैने जल्पा, पीरिच खो देने से दुख और बढ़ जाएगा दिलासा देने तो सब ही आते है जे छुटे मुझसे कोई नही कहता कि रो मत हम तुम्हे और सेवर बना देंगे अपनी खाज़ तुम्हें में इसना पैसा जमा का रंखा लेकिन जालपा मुझे तो बाबुजी की है मेरी कमाई नहीं अब इसना मेरा क्या खुसूर है नहीं जी, तुम्हारा काहिका होगा मेरे नसीब का खुसूर है जारा जो ना दिखायरोंगी जनमर ना तुम्हारी कमाई होगी अतना मेरे खहने बनेंगी जी, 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 ये कोई जान चली है आपने बखवास, बखवास है बड़े बाबू कौन बोला ये गोड़ा गोड़ा कैसे बोलेगा तो लगड़ी का गोड़ा है बड़े बाबू अभू, रमानाथ भई, क्यामत है तुम्हारा नाम लेले के खेव नहां हो तुमने शादी क्या कर ली, क्याना मुझे अकेरा कर दिया आओ, दो-चार बाजी हो जाए नहीं, बड़े बाबू, नहीं क्यों, क्या बाब है ये शादी करके तो मैं जंजाल में फस कया लगता है कहीं नोक्री करनी पड़ेगी अगर आपके रसूख से कहीं नोक्री मिल जाए तो बड़ा अच्छा हो तुमारी लिए? एक नोक्री नहीं, दस-दस नोक्री दे सकता हूँ सच बड़े बाबू हाँ, हमारा जूट भी तो सच होता है क्या नाम इतना बड़ा दफतर समान रखा है आजाओ, एक बाजी हो जाए, आजाओ, शावाज पड़ा बाबू, जी नहीं कर रहा तो यूं कहो कि तुम्हें नोक्री नहीं चाहिए अगर नोक्री चाहिए तो आकर बड़ जाओ हाँ, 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 ये बादरी दो बर खुरदारी की बैठो, रमाना या बहुत दिम से नहीं खेला हूं वादी, मेरी हाथ को दमड़ कर रहे है क्या नामया बड़े बाव आप भी तो सितम करते हैं अब देख लिया ना उस्तादीहाद अब चलो मुर आगया सुख्तो हाँ चले साथ कि आये यह चाश लिया अब ज्या अब जैन बड़ बाबू, चीके नहीं, सारी बादी उलट जाएगे रवानाथ बाबू, बादी उलट गई है, चीकने की दुरूस नहीं, ये हो गई आपको मात मदा आ गया बड़ बाबू, ये तो फिर ख्याली में हो गया आच्छा तो फिर खियाल में खिलो, के नाम खियाली में खिलो तो आईए मैदान में खिलो, बजी लगाओ, बजी लगाओ, हो जाए एक बाद पर आखाँ, मला आगया तो, रहामाना तो दो पहले इंग माद दे दिया बेजना शर्मा जी आये थे, अभी तक तो नहीं आये, है, लोटिस दे दो, अच्छा बड़े बाबू, आब मैं चलू, क्या, दुले नियाद आ गए, क्या ना उन साहब से नहीं मिलोगे, देखे न बड़े बाबू, तीन तो बज गए, अरे तीन तो क्या, अगर रुकरी चा अगर बड़े बुलाया है, क्या नाम, जाइए जल्दी से, पदारी, बड़े बाबू, आप ने चलाएगे मेरे साहब, बारे दुले मिया, क्या नाम डोला लेने मैंगया था, है, जो जल्दी जो, अरे सुनो, साहिब ज़दा उसीली तबियत के हैं, जी, अरे उसीली तबि जो, साहिए, जो जो, साहिए, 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 जो, जाओ, हाओ, रामानाद भाव। क्या नाम कामबंगेरा हैाथ? जी नहीं, साप ने जाओ, क्या कहा, साप ने जाओ, कैसे हो सकता है मैंने खुछ साप से गआ क्या नाम कि तुम मेरे आध्मी हो कोई बात नहीं, कि आख तुम बठो, मैं भी साब से मिलकर आता हूँ जाओ, साब कैसे बोल सकते हैं कि तुम जाओ यह बड़े साब ने रेजेए रामानाथ बाबू, बड़े साब ने क्या कहा था? जी उन्होंने कहा था जाओ, बड़े खुसे से कहा था बड़े खुसे से कहा था जाओ तो फिर तुम जल्दी जाओ खुसे से कहा था तुमको जल्दी आना साहिए तुम ऐसा करो, कल सुआ आकर नौकरी का चार्ज ले लो बड़े बाबू, क्या ज़त्यों व्या ज़त्यों लोगों के साब यू जी जी दिखने में तुम्हारा आफ़ा हूँ, जाओ जल्दी से नमस्ते जाओ, घरो जलता यह क्या कर रही हो जालपा? अपने मैं के जा रही है, आज ही, अभी क्यों? मेरी मर्सी अपना घर छोड़ के वो जाता है इस तरह? चिंका आपना हो बोरे, मेरा यहाँ अपना कान है आखर बात क्या है? कुछ मालूम भी तो हो मालूम कोने के लिए जडाना पड़ेगा जलपा, तुम्हें मेरी कसम मुझे कोई परवाल ही तुमारी कसम की तुम्ने मुझे कसम क्यों दी तुम क्या जाते मैं घुट-खुट के मर जाओ घुट-खुट के जाँ दे तू मुझे तु शेत्रंच के मोहरे ज्यादा प्यारे है इस कार्वे तेख लिए दि मेरी कदर है यहाँ अगर तुम यह समझती हो तुम्हारी यहाँ कोई पदर ली तो ठीक चली जा मैं तु राद भर शेत्रंच का एक मुइमा हल करता रहा इसी बार नौकरी मिलने का दारुमादार था और जब नौकरी मिली तो खुशी खुशी तुम्हें बताने चला आया और तुम यह समझती हो तुम्हारा अपना कोई हाई नहीं यहाँ ठीक चलो तुम्हे छोड़ू रवला अरे भाई यह बहु के माई के से पारसर आया है उससे दे देना तुम्ही कहती है अपनो कोई डर्द होता है तुम्हारी माँ को पता चला जेवर चोरी हो जाने का अपने चंदर हार बिजवाती है एक काम करोगे हाँ कुसे लोटा दू लोटा दू नहीं तो तुम चाहते मैं खेरात कबूल कर लो मुझे किसी की बख्षिश नहीं चाहिए ना मा की न सास की ना बाबुजी की तुम्ही सलामत रहो कमाने वाले मैं तु तुम्हारे दीवए गहने पहने की दन्या दोगे न पूछे की बात है चंद्रहार सच आदा वर्जे बड़े निया क्या नाम अजी बंद़ की आज करता हूं बड़े बाबू आप नौकरी से बेजार हो गए है ना अजी बेजारी क्या है होजूर तीश सार से बड़ा बार नमक हलारी कर रहा हूँ अब जरी आकिबत की फिक्रा आन पड़ी है यहां से रहाई डिला दीजे बंदा नौाज तक छोटी सी दुकान खोड़ लोगा आप जानुमार को दौाइं दूँगा और बैठा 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 अल्ला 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 क्या कर ला हमें आपकी खुशी मन्जूर है क्या नाम बडे मिया ये रममëनात बाबु है आप आज इने काम सिखा तीजिये और कल जन्दकका सोधा कीजिये और क्या नाम हुरों के खुशाद देखvard बाखुदा वह लालत नहीं है मुझे खेव, कोई बात नहीं इन्हें काम सिखा दीजिए, रहमनाद बाबू, ये काम देखने से बहुत जल्दी समझ में आ जाता है, क्यों ठीक है न बड़े मिया, जी हाँ, दरीचेशक, दरीचेशक, क्या नाम, क्या नाम, आइए, आइए सथा, ची बखिये, बिसमिल्ला कह का बैट जाएए, जी, आजी प्रश्वत, आजी, तोबा लखा वला खुवत, ये आप क्या बर्मा रहे हैं, आजी ये रिश्वत नहीं है, ये तो दस्तूरी है, दस्तूरी, मगर काम तो बताया है नहीं आपने, इस काम क्या बर्खोरदार, चुपकी बजाते विए समझ जाओगे, समझाओं काम, इदो करें दो खाने नमबर एक मेंताद़, फाना नंदे मेंता, फाना नंबर दो मेंत तफसीर-माज, फाना नंबर तीन में शराः और खाना नं libert savior कि रखम, इसकी नकल करके इस रजिस्टर में दरज कर दीजאש कर दीजिए, और रोजाना पुर्ड़ कुल रखमना 哉त हाकर आँ प्र माजसी आँ बार भूली कि अजिए मेले का राम राम बाबु साहिए जैराम जी की महराज जैराम जी की आईए कभी हम गरीबों पर भी करम की नज़र रखा कीजिए आपको कभी इस तरफ आते ही नहीं अजी हम मज़्दूरों का एदर क्या गुदर्स किरा में मार हो तो आगमी आता भी अच्छा लगे ये क्या बाबु जी आप में दुकान आपकी है जोजी चैसो ले जाएए पैसो की क् आगे पीछे मिल जाएगे आगे आई उपर आएए सशीफ लाइए मोती संद बाबु जी के लिए क्योड़े का शर्वत एक पनाथी पांतो लाना कहिए आप दो क्या दिखाऊ कोई कंगम कोई जला उचीए कोई हार दिखाएए हलके दामो का दामो की आप फिकर दखेजिए जोविस घंटे पैसों में खेलते हो हाथों के दिखादूं हजार आठ सो कमाच अजी नहीं ज्यादा हाद भी तो चासो कमाच खैर आप देखिए तो सही जो पसंद आएगा रख लेजिए असल में चीज तो ये है आपके लाइग बाबु जी इससे पहन कर ऐसा लगे जैसे शीष महल में चिराग जल गया हो और इबत भी क्या है सिर्फ साथ सुरूपर अरे बापरे क्या हुआ हूआ वो देखो रोक लिए इनोंने तो शाम यहीं बीच जाएगे साथ कौन है लड़की है इनकी नहीं तो बीवी है इनकी बीवी हाँ इतने बुद्धे आदमियों को जवान बीवी करने का क्या शौक होता है आओ पूछ ले इनसे हाँ चलो आख बचा के निगल चले आओ अमानाथ ओ चाता जी आप नमस्ते जो मई कहां निकले जा रहे हो आख बचा के चाता जी मैं तो जरा जरा शार करने निकले थे प्रतना अरे इंता मिलो यह है अपने मुशी दायनाथ के साथ जाते और यह है इनकी बतनी नमस्ते क्या नाम है आपका चालपा चले ना हमारे घर मुवीठा करके जाए हाँ तुमने तो मुवीठा कराये अपनी शादी में आओ अब हम तुमारा मुवीठा कराये देते हैं आज जही जासा जी आज बहुत देर हो गई है बाबुजी इंतजार कर रहे होगे फिर कभी किम कल क्यों नहीं जी बहुत अच्छा कल ही आजाएंगे तो फिर बादा रात कल शाम के चार बजी हम आपका इंतजार करेंगे जी हाँ नमस्ते नमस्ते कि उनी संदर जूड़ी है चाचा जी गंगाराम का मुकदमा खूब लड़े आप बेचारे को मरते मरते बचा लिया आपने जी बस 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 अरे खाओ खाओ एक दो टोकड़ों से क्या पर रख पड़ता है आपको भी दीजे ना आपको कुछ खाते नहीं मैं पहले ही दमे का मरीज हूँ दाक्टरों ने मने कर रखा है ओ अजी दुलन को तो दो लीजे ना जी बस बड़ी खूबसरत कंगन है कितने में बनवाए च्छेसर रुपे में और तो में ये बड़ी खराबी है जहां किसी का निया जेवर देखा और राज टपकी क्यों मैं बनवाए नहीं जेवर पैसे कुछ आखना है घर में रखकर भई रमानाथ ये गंगन इने पसंद आगा है अब तो बनवाने ही पढ़ेंगे जाते बद मुझसे छैसर रुपे लेते जाना चाजरी इसनी जल्दी भी क्या है नहीं गंगन अगर जल्दी तयार नहीं हुए तो फिर घर में है वह समझ किया क्या राब जी कि महराज कहिए क्या रंग धंग है कुछ नहीं नमूने बनवाए जेवरों के अजी नमूने तो कितने ही बने हैं और कितने ही बिखें पर आपने तो इस तरफ का आना ही छोड़ दिया अब आप ही बताईए इस तरह से दुगंतारियां चलती है क्या इतने अरसे से आप यहांसे एक खोड़ा पैसा तक नहीं दिखा आपका शिक्वा बिल्कुल मुनासित है यह कहिए खाली हाथ आपसे हद मिलाने आता आज पैसे मिले हादिर हो गया यह लीजे शेसरों के जमा कर लीजे और एक जोड़ी कंगन इस नमूने के बनवा दीजी बन जाएंगे नमूना दो देख लीजे अच्छी तरह आजी समझ जयाराम जी कि जयाराम जी जयाराम जी कि अच्छी बात है एक जोड़ी कंगन मनने में इतनी दर लगती आपको आगर आसा कौन सा मुश्किल काम है मुश्किल क्या है आधी रिकम पेश्की दे दीजिए इसलिया हिसा बेबाब कर देजिए कंगल नहीं जाईए यह शरापत है महाराज क्यों जी इसमें शराफत तहां टोटा है देखिए यह मेरे एक दोस्की फरमाईश है और मैंने दस दिन का वादा किया था अब मैं उसे क्या मूं दिखाऊंगा यह तो बाबुजी आपके सोचने की बादी अच्छा ऐसा कीजिए आप मुझे प्रनोट लिखा ल अब बाबुजी मैं क्या जानता था कि आप इतना भी नहीं समझते आखले मन देखो तो इशारा काफी होता है आए बाहर बैठें दिन थाने तो कमरे में पड़ी उमत सोचा दी है क्यो रमनाद जी यह क्या कर दिया जी को सर चकरा रहा है बुरी तरह खड़ी क्यों है आप आए बैठें आए नहीं जाओ उन्हीं भी अचानक दमे का दारा पड़ गया है इसलिए जल्दी ख़र लाटता है वो मेरे कंगन को ले आये होंगे आप क्या बताऊं रतन जी मैं तो फस गया अभी अभी सराफ के अधरी दे कर आया हूँ कहता है नगीने कट रहे हैं बस पंदरा दिन आउट लगेंगे पंदरा दे ऐसे कौन से हीरे तराशते हैं रहने दीजी मुझे नहीं पहनने ऐसे निराशा के जेवर आप मेरे रुपए व लोटाते है रतन जी उसके तो बड़ों को भी लोटाना पड़ेगी अगर आप नहीं कह सकते तो मुझे उसकी दुकान दिखा दीजी मैं खुद वसूल कर लूँगी सच तो कहती है इन्हें क्यों नहीं ले जाते सराफ की दुकान पर चीज बंती हुई देख लेंगे तसली हो जाएगा नहीं जालपा मुझे नहीं पहनने ऐसे मुझे लेकंगर आप तो बस मेरे पैसे लोटा दीजिए अच्छी बात है कल आपको पैसे मिल जाएगे कल किस वक ले आईएगा दफतर से लोटते हुए लेता हूं का हाँ और देखिए पूरे पैसे ले आईएगा आप आप खातर जमा रखिए आपको पूरे पैसे मिल जाएगे पांडी जी आओ लल्ला आओ अमा शादी क्या कर ली यार लोगों से भी गए एक सिन मैं और शम्भू तुमारे घर गए ते छोटे ने ये क्या करका दिया कि पीजी के लिए दवी लेने गए अमा बैठाए मैं तो घर पर ही था चोटा समझा मैं बाहर गया हूँ मैंने बहुत डाटा उसे हमार डाटा सो ठीक किया मगर आज सुबड़ी सुब़ कैसे आना हुआ यह तो है क्या बता हूँ जावेद भाई एक जनजाल में बुरी तरफ हस किया हूँ शे सो रुपए चाहिए सिर्फ दिखाने है किसी को इसको देख लाने है तो यह माशूर पास रहे हो चाहा है अमा यार तुम्हे तो मजाग सूज रहा है और यहां जान पर बनी है बड़ी उमीद लेकर आया हूँ तुम्हारे पास मेरी जन इस वक्त तो कुछ नहीं हो सकता अलबता कल तक कुछने को जरूर कर दूंगा कल किस वक्ता हूँ तुम्हे आने की कोई जरूर नहीं मैं खुद तुम्हे दफ्टर से ला हूँगा बादा अच्छा अजाज़ए आदा रहा है हाँ जाज़ए कि जावेट भाई मेरा काम हुआ नहीं दिल बड वाखुदा जिंदगी में आज पहली बार नदा मत कुछी है इंशालला कल सुबर जरूर देदूगा कल तो मैं भी लौटा दूगा मुझे तो रात भार के लिए चाहिए बस दिखाने के लिए दिखाने के लिए तो राहते जान तुमारे पास इतना रुपया पड़ा है दिखा दो इसी को क्या बात करते हो यह तो सरकारी रुपया है रुपया सब सरकारी होता है कभी गयर सरकारी रुपया सुना है तुमने हमारे दमाग में क्या चोकर भरा चोकर कमा मैं कहता हूँ कि यहीं से तिक्रम बढ़ा लो कल्दर तुम लटा ही दोगे समझे अच्छ मैं चलता हूँ हुदा है चप्रासी बाबुजी ये ठेली उठाओ और पैसा जमा करा दो बाबुजी, खजानची साथ तो चले गए चले गए? तुमने में शका क्यों नहीं? किती दूर गया होंगे? मुकर सक पहुचाओंगे, हुकुम हो तो बुलाना अब घरजादों को लटा के लाओगे? बूटी सुंगली थी क्या? यहां तराज में रखता हूँ आजकी आमदनी तुम्हारी जिम्मदारी होगी लखी बाबुजी, ये रुपए उठाए तो मैं देल गुना महारा जाओंगा तो फेर दहां रखूंजे रभए वजूर अपने साथी लेते जाए ये और मुसीवत जाओ बलाव तांगा आ गए कै? बहुत ठक गए होगे शर्बत लियाओ ये क्या है? रखना के रुपए? कंगन तो बने नहीं रुपए उठाला है आएगी तो ले जाएगी अपने रुपए बहुत वहम था उसके मन में पैसो का रखना को पैसों का अंदेशा नहीं है जानपा कंगन पहने कच्छा हुआ जब अपने पैसे देख लेगी तो इत्मी इनान हो जाएगा जाएगा क्यों अकीली बैटी हो जाएगा जालपा बहुत रमनाजी नहीं है नहीं मेरा भी यही ख्यालता वह भूली गयोंगे सराग के पास जानप तुम्हें तो बेकार शक हो रहा है इन पर रुपए लाए हैं तुम्हारे लो यह रखें नहीं जालपा मैंने तुम्हेद सिराफ पे दबाव डालने के लिए बात कही थी भी तुमने तो बिलकुल गलत मतलब निकाल लिया लो इन्हें अपने पास रखो कंगन बन जाए तुशराफर को दे ज़ाएं नहीं बाबा मैं किसी के अमानत नहीं रखती है अपने पास एक बार मेरे सारे जेवर चोरी हो गए नहीं द Bets a अपने पैसे तुम अपने साथ ही लेती जाओ तुम जिद करती हो तुर लेजाती हूँ लेकिन कंदन बनते ही मंगा लेना पैसे अच्छो तुम्हे चलू पाम तो खा दी जाओ नहीं दहन आज मैं उनकी तबेट चीए है तुम आ गए रतन आई थी मैंने सबर्दस्ति उसके पैसे वापस कर दिया सबर्दस्ति हाँ वो तो रुपए लेही नहीं रही थी मगर मैंने तुम कॉलों दियों पैसे वापस करने वादी ऐसी कौन सी मुसीबत थी यहां कौन सा टाका पड़ रहा था लेकिन रुपए उसी के थे वो ले गई इसमें बिगड़ने की कौन सी बात थी बिगड़ने की बात किया है के वो रुपए मेरा मतलब है उसमें मेरे अपने रुपए भी थे आपके रुपए? मगर इतनी भी क्या परेशानी है खामोखा घबरा रहे हैं कैसे न घबराओं चुंगी की रखम है वापस ना हुई त अंदर हो जाओंगा तो तुम्हारे पास 200 रुपए तो है ना? हाँ तो अब तुम्हें 600 रुपए और चाहिए हाँ जावे भई यह लो पूरे 300 रुपए है इसमें अब तुम्हारे पास 500 रुपए हो गए मगर बाकी 300? हमा कोई बहाना बना देना चूट बोलने में तो तुम बहुत उस्ताध हो कल तक समालो बाकी साब मैं अच्छी कर लूगा अच्छी बात है अच्छी बढ़े बाबू याद कर रहा है आपको कभी से ठीक है क्यों बामार बाबू यह क्या हारकत है कल की रामदनी जमा क्यों नहीं कराई कल शाम को काम बहुत था बड़े बाबू खतम करके चुका तो देखा खजानजी साब जा चुके थे फिर फिर सोचा इतनी रखम कहां रखूं यहां कोई महफूज जगह दो थी नहीं सोचा घरी लेता जाओं 500 रुपे नकत थे जो मैंने इस थैली में डाल लिये और तीनस रुपे के नोट जेब में रख लिये चौक में दो एक चीज़ें खरीद नहीं थी उदर से होता हुगा घर पहुचा तो नोट गाइब थे क्या कहां नोट गाइब थे क्या नाम यह कैसे हो सकता है किसी ने तुमारी घर्दन काटके थेली नहीं खिन ली अब उन रुपोगा क्या करोगे क्या बताओं बड़े बाबु सुबह से इसी फिकर में दौड रहा हूँ लेकर नभी तक कोई बंदोबस नहीं हो सका क्या नाम तुम अपने बाबुजी से मांग लेते है नहीं बड़े बाबुच, मैं उन्तफास नहीं जाओंगा क्यों? आप तो उनकी आदर से वाकफ ही है नाजाने क्या कर डालते है उस वक्क्या कहेंगे जब पुलीस घर पे आजाएगी क्या नाम जांतर तुमने क्या किया है गबन क्या है गबन इस जुर में तुम जेल जा सकते हो खाइदा तु ये कहता है कैनान के मैं तुमें इसी वक्त पुलिस के हवाले कर दूँ पांसोर रभी है अखो एक घंटे के अंदर अंदर तीन सोर पे लियाओ अजर सहाथ को पता चल गया तो मैं भी कुछ नहीं कर सकता अजर तुमको जेल से बचना है तो एक घंटे के अंदर तीन सोर पे लियाओ ज़दी मदन यार बड़ी मुस्यमत में फस गया हूँ मुझे रभाओं के बड़ी सक्स जरूरत तुमका घवरानी की क्या वाद कितने पैसे चीहें तुमें तीन सोर पे आख तीन सोर पे याँ हां मदन जी मेरी संदगी और माउट का सवाल है लेकन मेरी जान मेरे पास कुल पक्तीस रुपएं 10-15 पैची है तो हागर नहीं मदन अगर रभाओं का बंदबस ना हुआ तो सारी उमर के लिए मेरे चेहे पे दाग लग जाएगा मदन किसी तरह भी हो तीन सो रुपए का जज़ाब कर दो एक घंदे में तीन सो रुपवका कैसे बंदबस रुपएं ऐसा न घोशम तुमारी का सवारात मेरे पास बिल बूपएं तो फर मैं क्या करूँ अगर इस्ती परशानी है तो बीवी के जेवर गिर भी रखो हाँ बाद में छुडा ले ना कर दो कर दो कर दो तो पर ना कर दो कर दो हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है है कर भी पुरी मध्या कर वो पुरी मध्या नहीं रहते है सामने वाले मकाम में रती है लाफ की जगा आपके तकीज़ के लाफ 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 क जरा चुंगिवाले बाबुजी को बुला दो पून ? रमानाद बाबु ? अपकून के खर से आए है हाँ मैं उनीको बुलाने जा रहा हूँ बडए बाबु उनके लिए हैरान हो रहा है देखो जरा मुझे बडए बाबु के पास लो चलो चल्यो बड़े बाबू रमानाद बाबू आए जी वहीं उनकी घर से आईए क्या को मिसिर रमानाद क्या नाम आया ये रमानाद बाबू कहां है माफ करना बाबू जी ऐसे बाते तो हर रोस हुआ करती है काथनी होगी किसी ने जीब मारे शार्व के उन्होंने मिझसे कहा नहीं जरा भी इशारा क्या होता तुम्हें फ़रन रुपए निकाल देती है क्या नाम घर में रुपए है घर में उनका दिया बहत कुची त्यस्टीय है पहल रुपए है गरे मुठीतों अ कर देटों कई दिशे और कर दी ये लेकिन इतना कहते तप इससे ज्यादा सारे बाजार में आपको एक औरी नहीं मिल सकती अच्छा पैसे दे दीजिए कि अच्छा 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 पीडी पीओगे, भीया, पिजे नहीं, मैं बीडी नहीं पीडी, बहुत अच्छा करते हो, भीया, हमें बड़ी खुशी दे, एक तो पैसा के नुक्सान, दूसरे तंदुरुस्ती सत्यानाश वे तो नल, कहां जा रहा है, जी वो, मैं, तलकत्ता जा रहा है, जी हाँ, जी मामा वहां रहते है, मामा कहां रहते हैं, पता तो मुझे याद नहीं है, मैंने लिखा हो है, जी हाँ, कलकत्ता खुमर्फिरा जा रहा है, जी हाँ, टीकेट है कि अ जुछ कर दो दो कि तुछ कर दो मोझें तो कि आपकिल कर दो है बाभु साइब, घोला गदा सबको एक एलाथी से आकतो, अरे जरा आदमी देखके बात किया करो, आदमी देख लिया करो, इथनी हम दगी है तो निकालो ना रुटी अदा सान, तो इमें गरम हो एक तो मात है, मिल जाएगा न, देदो भीया, नौ रुपया कितना, नौ आपको बहुत बहुत शुक्रिया, आज आपने मेरी उसर बचाएगा, ऐसी बात कर रहे हो भाईया, आदमी के काम, आदमी ना रगा तो और को में आगा, भूलाओ, लिया, अभी समाल कर रखना है, पिना लिया, एक बात बताओ, पूछे, साप साप बोले हो, डर है कि कौनो बात नहीं, हम तोरे बात के बरापर हैं, तोरे जैसे दूई जवान दरिका रहे हैं, तोरे जैसे खुबसूरत है, घर से भाग के आए हो, जी, जी हाँ, पूलिस के दर से नहीं, समझ गए भाईया, हम सब समझ गए, तुम का अंग्रेस का जंडा लेके निकले होगे, बाप कौनो सरकारी अफसर रहा होगा, बाप बेटे में बोला चाली भाई होगी, और तुम गुस्सा में घार चोड़के चल दिया होगी, यही बात है, जी हाँ, जी हाँ, भाईया, यह उमरा याईसी है, खोन में बहुत गद्मी होगी है, मगर तुम निसा खाती रहो, हमरे ओते तुम पर कौनो आज नहीं आएगी, कौनो आज नही आएगी, भाईया, जी होगी यो, इजी पोलिवी पोल ये भगवान, ठीका जुरू, दुवारी में ताला बंच, हमार यद्गो परियोग सिधार गई का, पंचु दादा इरे दे दिन, आइसा, क्यों? अरे केमन, छोड़ो दादा, पहले ही बताओ अपना जनाना कितर है अब तो भगवान क्या तो नहीं चली गई नहीं ने बाला नहीं बगवान के घवर जायेगा तो भगवान पोईकुन फोर के भागेगा अर शेशनाग जाल के महरे मोर जायेगा पर जो कर दो कर दो जाने कर दो बॉल्गमक कन्या, भाशो घू लाथ जानिया जूए दो जूए ईनिया भावंवड़ाश या भावंवड़ाश घूल दुद्दिय तब अजित नहीं उतार हमारे का परे का भोछ. अटे भाई तो अपना भोछना इंग तारा अवार था आई ह। अटार भूखने अजड़ कही है तो लिए य। तो मतलड हो जब अजब वह, केसनी दखे कहा तुस्टे कि मजूरा कहलिया कर लिए की मजूरा कहली लिए कर पर मजूरी का उन्दे ही तो हर बाप ऐसन बात करा ला कि जह जर भूताला एक तो बशल बशल कहाई उपर से बात बनाई और हम अपन हार मासे एक कहे जिन कासफ बाड़ी और तु हमार कुल गहना गी थी बैसकत प्याख्यास ना करत बाड़ा भागवान कसम जगो गंगा मैया में एक डुकी अपने नाओ की तो तीन डुकी तोरे नाओ की अरे तिगुना तो होई तो कि ना अरे तुम हमात इंता छोड़ जे हम तो अपने माथे का लिखल पसीना बहाई का दो देला मैं लिखल एक दाए, तो शी को पाणे मolfo. जाए? जाह जाए? जाहए! जाहे? जाहए! तार या अदा का होए को से मतलक हम चूले में जाही घान में जाही तह कूछा वाली के ताह कूछा वाली के इन बहुब अरे परफिन कर तिश्य बताई बहिया है चला रंगाजली जै चल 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 आप लिए देखावा थो चलिया हाँ एक काम न भूले हो है खाना वाना खाय के एक चित्थी घर पर जरू भेद देना मतारी बाप घवरा थुए न पिता जी का करत हैं तुम्हेरे गुआ जी एलाबाद हाई कोट में बड़े मुंशी घवराओ में भाया हाँ मुझे उसले बोला था मुझे से फूर जारै ला हम बुढिया है और जवान हम जहाँ करना थी भाया उपर बाद तीरत के आयला जैसे बिलाया चलाट गवर्नर बनके आयवा बात करला य बुढिया की बातन का बुढ़ाना बाले उपिया जब मदा के अन्हां किनु है तो गोसा हम अम्रीथ क्लुद 那ज्य और फिल्म यहीं को दवल रहा है सानुद बुरे दें। न्हीं देखा यही के साथ το डिल सी आप उसकत का शोग भी है? अरे भाया, अब हमें कुछ शोग उपनाई है, कुछ शोग नहीं है, ये मुगदर की जोड़ी जो देख रहा है हो न, ये हमरे कलेजा के टुकलन की एक जोड़ी रही, उनकी निशानी है, कैसे जवान पठे रहे, कैसे जवान पठे रहे भाया, की जिहर से निक्सत रहे, देखाय वाले ताकत रह जात रहे भाया, ताकत रह जात रहे, और अब वो दुनो, भाया, भारत माता की भेट चर गए दुनो, भेट चर गए, गांधी जी के भगत रहे ने दूनों, बिलायती कपड़ा की दुकान के पिकेटिंग करत रहे, पुलीस की लाठी चली, घोल सवार गारत आई, पर बाहरे हिम्मत, हमरे दूनों लाल गोली खाय के हुआ ही लेट गये, पर अपनी जगह से ना ही हटे सो ना ही हटे, जानत हो भा गजबर की चाती होए गई हम आद, गजबर की चाती ही, पर जाय दो भाईया, कहा छेडव तुम हमें, अच्छा देखाओ, कौनों चीज की जरूरत हो तो हमें बुलाय लिए है, संकोच ने करो, यह तुम्हरा गार है हाँ, और देखाओ, घर चिठ्ठी लिखना न भूला, न जाने कौन हालत होथ होई मतारी बार की चंता के मारे, मतारी बाप का दिल भाईया, चिठ्ठी लिखर जरूर है, आज आए, हाँ, भूला, भूला भाईया, बहूँ, बहूँ, जी माजी, जालाजी से कह दे नाश्टा तयार है, बहूँ, हमारी चिठ्धी, चिठ्धी, बहूँ, किसके चिठ्धी है, उन्हें की चिठ्धी है माजी, रवानाथ सूनते हो, मेरी जल्पा, तुम्हें ये खत मैं बहुत डरते डरते लिख रहा हूँ डर ये है कहीं ये खत पुलीस के हाथ न लग जाए इसलिए मैंने अपने पता भी नहीं लिखा तुम सोचती होगी उस दिन मैंने तुम्हारा इंतजार क्यूं किया इसकी बज़े ये है कि पुलीस मारे घर आ गई थी अगर मैं फॉरूम भागना खड़ा होता तो ग्रिफ्तार कर लिया जाता बहुत चार इखाओ उसके खत में कहा है बहुत बोलती क्यों नहीं सब ख़जयत तो है न कहा है बहुत मेरी तो कुछ समझ में रही आता कि मैं क्या करूँ उसने अपना पता तो लिखा ही नहीं रमेज अब तुम ही बताओ कि मैं क्या करूँ मुंशी जी क्या नाम आपका लड़का तो बिलकुल उल्लू का पढ़ा निकला माप करना मेरी मानो तो कलिकत्ता के अख़वारों में छपा दो कि उसके कोई मुक्त माने तो कि उसके कोई मुक्त माने घर वापस आजाए क्या नाम ये बात तो बिलकुल ठीक है आप सब बड़े हैं जो ठीक समझें करें लेकिन मेरी राय में ऐसा करना ठीक नहीं होगा क्यों ये बात अभी कोई नहीं जानता अख़वारों में छपने के बाद सारी दुनिया को पता चल जाएगा घर की बद्नामी होगी बहु का कहना बिलकुल ठीक है मुन्शी जी क्या नाम उसे ढूने के लिए कोई और तक ही निकालनी चाहिए आप क्यों ने खुद उसे ढूनने कलकटा चले जाते हैं कुछ अक्तल की बात करो जी क्या पांट दस लोगों की बस्ती है जो जाता ही मुझे वो निखनना मिल जाएगा बिलकुल ठीक है आपकर बैसे भी कलकटे की स्यासी सिदा खराब है रोज़ाना फसाद होते हैं गोडियां चलती हैं जुलूज निकलते हैं जुलूज निकलते हैं कराणा कुलूज निकलते हैं डिज़ाना कराणा कुलूज चाहिए जुलूज जुलंदे यह जुलूज वर बाद्व कराणा कराणा कम है कराणा का ना हो एक है नाम नामिंकर पुलिस के परगलावत बारे हम तो रहा के खूब जाने है रहता कि खार्इंच के खार्इंच कलता की हम अभून धीर तुंहिक तुंहें दर्व देता हूं को अभी बोलो मैं तुम्हें एक मौका ख़र देता हूं जान किसको प्यारी नहीं है सुचो, तुम्हारी माँ है, बीवी है, दो बच्चे है, इसलिए मुझे तुम पर रहमाता है और सुल्तानी गवाब बनके सिर्फ फासी से ही नहीं बचोगे, बलके आइंदा जिंदी की बियाश और शुरत से गुजर जाएगी मैं अपने स्वार्थ के लिए अपने साथियों को भासी नहीं लगाँगो दरुगा साथी, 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 जूट बोलकर बचना चाहते हो, सब को भासी हो जाएगी आएगी नहीं पासी देषभथ का इनाम है, अहन सा तरंगा जंट उठाने वालों का इमान है और देषग वाज़का क्रान हमरी अपने क्षिक्या है अव धिगाँख! I quite understand the difficulties we face. Yes sir, I am doing my very utmost, I shall not allow the case to fail. Yes sir, certainly I shall report to you. Well, I mean sir... Don't you realize, इस रिष्टी बातना के कितना पपना में होता है, खमिष्णा साथ बहुत नाराज थे ये सर्च, मैं मैं हुजूर क्या आरज करूँ मैंने अपनी जिंदिगी में कैसे कैसे गुंडे और कैसे कैसे बदमाशों को ठीक किया है मगर ये किस चमड़े के बने हुए है, मेले कुछ समझ में नहीं आता है, इसमें से एक भी नहीं चूटता मैं आपसे हर्फिया कहता हूँ हुजूर कि मैंने इसमें कोई कसर नहीं उठा रखी उठाव वह बाहर के गवाहु है, मैं नहीं चलेंगा कोई रखा रखी तो इनी में से किसी को थोड़का झूटानी गवाँ बनाे को यस वाँमाद अपर भगा, दीक 7 canceled यह किरिते टैनों को बाहर है वॉरीघ्ये तको थेक्डेश.. जाम्हीड को anno beni. मैं ऐसो मैं थेड़ा है法 और आहन र Grow मुरीमा खरतो दुखाए! या या शूर। शराम हुजूर् अर देख लाम तो यह मुझडे मोलयी पान से तुछना नोची है? विल्हाबाद के वाला हुआ। ना जूर्ट बतावत रोवट, खम ना जानी लौकना रामाणात हुआ। विल्हादीदिन खटिक होने। देविदिन खटिक हैं। काँ जिसके वो दो लड़के। वहाए वहाए वकरेह रहा हुला। ओ, अंदे पेश करो, बहुत अच्छा सरकाफ, इहां हां साहां, हम, बिलकुल वही हो लिया है, क्यों मैं, अलावाद का रहने वाला है, रमानाथ मैं मैं न, छे महीने से तंक कर रखा है इसले, क्यों भे, ये पुलिस वालों को क्या इतना कच्छा समझा है तुने, है, हमारे आख में फूल जोगता है, साप साप कुंद, तोरे संगे कौन सक्ति ना करल जाई, बुझा ताड़ा नू, जनाब, अब तो आपके हाथ में हूँ, रियायत कीजिए ये सक्ति, अर्हाबाद की म्यूस्पल कमेटी में मुलाजिम था, अब इसे बदनसीबी कही है ये हमाकत, चुंगी के तीन सौरवे मुझ से खरच हो गए, अर्हाबाद करके उसे हमाकत कहता है, कतल को तो शायद तफरी कहेगा, नहीं जोर से खरच में, मुझ रारच करता हूँ दरवाजी, क्यों बड़े, काम क्या है, अपना का काम होगा साहब, हजूर को सलाम करने चलाए, रे घर ठीक है, मतलब की बाद करो, गरीब परवट, बेचारे, बहुँ सीधी आदमी है, बहुँ सीधी आदमी है, बसरकार, इन पर महरवानी करे जाता है, क्यों बेबदजात, एक तो सरकारी मुल्जिम को पना देता है, और उपा सा सिफारिश करता है, मजाल है साहब, हमारी कौन भी साथ है सिफारिश करने की, हम बहुत गरीब आदमी है, बहुत गरीब आदमी है, पांच गिननी है, तो उन खित्मत में हाजिर है साहब, जो बे, रिश्वत देने आया है, बड़े घर भेजवादो, भेजवादो साहब, दुनिया के जनजाल से छुटी मिल जाएगी, आराम से जहल में बैठा बैठा गंगाजी की जय करेगा, बाग जा यहां से, यह लिए उठा सब, साहब, इसकी गिरफ्तारी पर पांच सो रुप्या इनाम है, पांच सो, हां पांच सो, बहुत गरीब आदमी है साहब, पांच सो कहां से लाएगा साहब, साब निकल जाए यहां से, मैं कहता हूँ अभियाद, चल जिसको ले जाओ यहां से, जाल जिसको हवालात में, अरे तनी धीर रख्खाओ दरोगाजी, तनी धीर रख्खाओ, बद दूए घंटा का मोजद चाहता है साहब, दूए घंटा का, तुम हहरानना हो, मेरी तक्बीर में जो लिखा होगा, हो जाएगा, तुम दिल छोटा मत कराओ भाईया, जब बात रुपया पाए गई है तो देवी दिन पीछे नाहीं हटाएगा, इस रुपया पैसा सिसुरां च्छाती पर ले जाएगा, तुम निसा खाती दहना दरोगा जी, दूए घंटा चाहता है अब ही लाके देगा, अब ही लाके देगा, हाँ, जे, मैं इस्पेक्टर साथ, जी, इस्पेक्टर साथ, देखो, जी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, साथ साल की जाओगे बच्चू, साथ साल की, साथ परस, कैद बा मुशक्कत, चक्की पीस होगे चक्की, मगर दरवगा साहब, देवी दीन तो अभी आते ही होंगे, तो देवी दीन कौन सा सेशन जज्ज लगा हुआ है, जो तुम्ही यहां से ले रहाएगा, है, तुम्हें कोई नहीं छोड़ा सकता यहां से, समझे, राम सिंग, हद काली लाओ, दरवा साथ, इस सजा से बचने का कोई तरीका नहीं, एक तु जुर्म करते हों, और फिर सजा से बचना चाहते हों, नहीं, नहीं, जेल हो जाएगी, एक दम जेल हो जाएगी, और जब वहां से बाद निकलोगे, तो तुम्हें कोई नहीं पहचानेगा, अपनी बीबी मूँ मोड़ लेगी, माबाप अपने नहीं होंगे, हल्फिया कहता हूँ, जिन्दी की तबाह हो जाएगी, दरोगा साब, किछी तरह मुझे बचा लीजे, मैं आपके हाथ जोडता हूँ, पाउप बढ़ता हूँ, ने, मैं अच्छी तरह से जानता हूँ तुम किसी अच्छे खर के लगके हो, मगर मैं मजबूर हूँ, मुझे आप ही का अधर है जुनाब, मुझे रह्म कीजे, मुझे रह्म कीजे दरोगा साब, हाँ, एक तद्कीब है, जी, क्या मैं बच सकता हूँ? बिलकुल, बच ही नहीं सकते, बलके आएंदा जिंदीगी भी बड़े आशो इश्रत से गुजर सकती है, फरमाये मैं तयार हूँ, देखो, तुम्हे एक मुकदमे में, सरकार की तरफ से शहादत देनी होगी, बंबानों के साज़िश के केस में है, तरोगा साब, जूटी शहादत? जूटी? कौन कहता है जूटी शहादत? हर बहर सची है, लेकिन, लेकिन वो, वो सब लोग तो बिलकुल बेगुना है, अखबारों में तो हर रोज यही आता, तक तीश में कराओ हूँ या अखबार वाले, यह केस बिलकुल सचा है, बिलकुल सचा है, बहराल, मुझे तर भी इस बात का भी अपीन नहीं है, के बोड़े साब इस बात को मानेंगे या नहीं मानेंगे, जी, दरोगा साब, जैसे आप फरमाएंगे, मैं बिलकुल तयार हूँ, बिलकुल तयार, ठीक है, ठीक है, खैर, मैं कोशिश करता हूँ, हुजूर, इसको इस तरह से सोचिए, के मुल्जिम बीस नहीं हैं, बनके एकीस हैं, और वो जो एकीसवा मुल्जिम हैं, वो कन रात को हमने गिरफतार किया, उसने अपने तमाम जुम का अकबाल कर लिया, और सुल्तानी गवाब बनना भी मनजूर कर लिया, येश, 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 मगर खान साब, उसे तो वारदात के बारे में कुस मालूम ही नहीं, उस तो एक ही जिरे में तूट जाएगा, हुजूर, में डिया, वार जाएगा, येश, आलाहबद, वाँ, लुजूर, येश, अालाहबद, वालाहबद, कहता है कि छिलाव में कोई कहसे नहीं, अगर उसके खिलाफ केस नहीं है तो अप्रूर कैसे बनेगा खान साथ वा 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 खान साथ ये कार गुजारी दिखाई है आपने उसके खिलाफ गवन का केस ही नहीं हां ये तो और भी अच्छा हो गया इसका मतलब यह के न कोई मोटिव न कोई गरज उसकी गवाई तो और तो यह है कि इस आदमी को स्पेशल महवान समझ लिया जाए और उसी पैमाने पर उसकी खातिर तवाजों वगराए तो येश जो आएड लुक आप फिम्वन तेंकियो साथ और देखिया गान साथ जी उससे कोई भी नह मिलने पाया है आप बेश कर रहें बेश कर रहें खुश हो जाओ बच्चो एकदम खुश हो जाओcando प्ड़ी मुश्किल से मनाया है मैंने बड़ी मुश्किल से मनाया है तर ड़का साहथ आपका यह आपसान मैं कभी नहीं बूलूँगा कभी नहीं बूलूँगा अरह एस मेरे अहसान की कुंसी बात है तुहारी तक्दीर consistent प्रवाजी जब बोलके गया तो भरक नहीं पड़ सकता है नहीं पड़ सकता प्रवाजी देख ये बुड़ापय की कमाई है ऐसे इस तरह से मत लूटा चुप चाप से कहीं लेगा के इसे रख दे मुल्जिम को छोड़ना मेरे बस की बात नहीं है हाँ हाँ कह दिया नहीं कि मेरे बस की बात नहीं है प्रे दरोगाजी इस मूछ मुल्वार डालो अरे हाँ बड़ जिनों से रहा तो था मेरा आप तू कह रहा तो मनवा देना मरत की जबान एक होती है साहर कौल पाद्वी मर जाता माई बात मर जाता है इस बढ़ापय में भी अचल देए क्यों हफीम के आदत नहीं गई दरोगाजी दादा तुम दरोगासा पर मत बिग्रो हम लोग उनकुछ ऐसी सला हो गई है कि बिना कुछ लिये दिये ही मेरे हाँ जाओगा अरे भाईया तुम तहाँ ही लोगन के चक्कर में पड़ रहे हो जरूर कोई चाल होगी कोई चाल नहीं है दादा बस एक मुकदमे में शाहदत देनी है जरूर जूटा मुकदमा होगा नहीं दादा सारी जाच कर ली है तुम कोई चिंता न काओ अरे भाईया चलो ना भाई का अली से जार है अच्छ दादा को ये भाईया को कहां लियो जाता है भाईया मुखबिर बन गए मुखबिर का अरे उह है जोटी गंगा जली उठावाएंगे जो उन कुछ पुलिस सिखावाएगी तो उन जाय के कहां पड़ी कुरत में अब इनकी दावत खातिर होगी नवकर चाकर मिलेंगे मोठर जब अपने बेटे अपने न भाईय तो इस पराय को का कहते है बोल बोल गोड़े में सनिच्चर सवार हो गई बाई चाल चाल काना खोद लो ले चाल का खाय के खाचुक चाप मना ना करतो खाय कर अरत ऐसे उपास पेने से भई आ देंगे का करेज कोनो रस्ता सुझाता अरे वनकर कोनो पता थे कान हो तब सा रस्ता सुझाता अरे जगो भाईया कहले रहना कि उनका बाप इलाहाबाद का चारी का बड़का मुंसी हम वन अरे अरे अब आपको कहा जा खुले कुछ अधे हम इलाहाबाद तार देवा जा थाई हां तो आत्व कुल ना कर लगळा हूए ना अधी आतके चल लात तार देवाई हम बड़े धाख खाने जा थाई रात भर खुल लाला ओ आरे तब तुकु तुकु कुर्मू हो कादे खत्र वही जाते काहे नहीं अरे तभी जोए मैं ते सेहरिन के तरह रस्तागार दे ली जा आरे अपने आपकी ही है कागे क्योंकर समझ भए ना साथी गौर से देखो खूब गौर से देखो और इनके चेहरों को याद अफना ये वही लोग हैं जिन्होंने लाट साथ पर पंप फेका था और ये है उनका लीडर अरे ये तो दुनेश की फोटो है तुम इससे पैचानते हो जी हाँ ये हमारे साथ पढ़ते थे ये और भी अच्छा हुआ तुम्हारी गवाई तो जूटी होई नहीं सकती क्योंकि तुम तो इसे अच्छी तरह पैचानते हो लेकन ये तो अहिंसावादी है ये बम कभी नहीं फैक सकते मैं इनके खिलाफ गवाई नहीं दूँगा ले जाओ इससे और डल दो हवालाद में देखे खान साथ इसे कम से कम भीज बरस का एक बाम शक्कत होनी चाहिए तुमने लवन किया है लवन वसूर वजूर आप भुसा में किजिए इस खरीब को माफ करेजिए ऐसी लड़का बला अच्छा है मगर मलमी इस उक्तिसू क्या हो गया है लाकिन जानी हारभ बहरभ वही हैगा जो आप फरमाएंगे लाकिन, परतेंगे कली आता मोर्शा पूजर अध गा अबाम कि Masi देवीदेन वह देवीदेन देवीदेन हहा रहते है यहा रहते है कहा हैसाज एलहाब से और आप से है अपने भाई साब से मिंल ले एलहाब आप से अपने भाई से ने रमालाद बाबू से यह उनके छोटे भाई है और मैं इंकी भावजा हूँ बहुराणी जगो जगो बहु के खावा के चिलना पुझे इना तुझा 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 मान गुटर रख जो बार हम आवाद रही आए अरे तुझा बहु सुंदर वाले त्याजा चलगा हम आज भन भाई जोन तो हमार गोर हमारे घरे में पड़ा आज पड़े ते हमार बाई आज थोर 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 खरकत रहा हम कहा जरूर दो तुझा काम होई वाला बाई चला बचवा खजिया हो बईश जाओ जाओ हम पानी गरम करी खाक मूध हवा फिर खाय के बनाई खा अज तब आराम करा है उप्तिये कहा ही पाज़ा की आदमी भाईया के पुलिस पकड़ लेले जब देखा तो बेबगता तैर रे तैर रे तैर आरे अखर हुआ क्या अरे कुछ नहीं बहुरानी हम उन्हें छोड़ावाई बदे गए रहे थाने पर पर गुवा जाये पही मालूम भया कि भाया जी पुलिस के जूटे गवाई बन गए है लेकिन पुलिस उन्हें पकड़ कर क्या लेगी अरे उपराग राज में कौनो गवन उवन का मामला रहा ना अरे बहुरानी जो इबात भाया जी को मालूम हो जाये तो कितने निर्दोसन की जान लेवाई बदे पुलिस की तरफ से जूटी गवाही देवाई की जिरूटे का है उन्हें फोरन पता चलने चाहिए उनके खिलाफ कोई मुकदमा नहीं चलिए मैं आपके साथ चलते हूँ कहा है वो मुझे तो डर मैस्ची हो रहा है हाहा Companies है हमजू है तुम्हारे सार लेकिन यह तु सरसर जूट है क्या बकिर हो तुमृत है तुम्हारा मतलब है कि पंपेकने करा चूटी AH बातों से कुछ नहीं हासिल होने का अरे बच्चू ये केस ड़ियो उतना ही सच्चा है जितना तुम्हारा गदल वाला केस समझे ने तुम है अरे जेल जा रहे थे दौलक पर आग़ई है, हलपिया कहता हूं कि क्या तक्दिर पाई है तुने अहाँ, वहसु सिपहन अलला है, थ। वह वाँ! वह वह वाँ! अब तुम्हेड़ अलपिया कहता हूं, सारी जिधाईकी आईष करोगे आईष! अरे वो कहां गिया, गालिया, जिस ये खार, वहां क्या मर रहे हो, यहां हो, साथ के जूते उतार, अभी उतार, हाँ तो दरोगा साथ, अब तुम्हें जिक्की ले सकतो हो ना नहर, चट्टी, बिलकुल नहीं, भाई, जान के लाले पढ़ जाएंगे, मियां बड़ा मुश्क इतनी मुदद तो तफ्रीह में गजर जाएगी, मचलते दिनों के यही मचले हैं हो discernism आ हाए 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 zorajan, अरे जियो, zorajan, जियो, जियो, कासम जवानी, की, अपनी जिन्दगे के द þस साल तुम्हे दे दिये, हाए हाए हाए, हम अब हाए हाए, अमा हल फिया कहता हूँ, कया समा बांदाहै जालिम्हें खुदा यह खुदाइग्धा इय कौसम गाना का त तुम इतनी दिल फरेब सोबत को छोड़ के कहां आ रहे हो अपनी तो मजबूरी है निया नौकरी का तकाज़ा है तो जाना पहुता है तुम बोले खुशनसीब हो मेरे यार आओ आप बैठो निया यहां बैठो और जिन्दगी तलित पुछो हाँ जोरा जान बड़ी पीमती आमानत तुम्हारे सुपुत करके जा रहा हूँ मैं खुशूर की तव्यत पर शायद गिरां गुजरा है मेरा जाना नहीं जोरा जान आपके गाने में तो जादू का असर था गाने में तो सुने वाले का आकस होता है बंदी में खुब बीनहीं खुशूर का आकस रंगीन है आप बड़ी शी जित्जरत की मखबत नवादी है आदमी आदमी से मिलता है दिल महर कम किसी से मिलता है बला हमने पाला मुद्दतों पहलों में हम कुछ भी नहीं तुमने देखा एक नजर और दिल तुम्हारा हो गया लीजे हाजिरे खिदमत में पान भी और चान भी इहां ऐसे नहीं लग खुली कर दो बाहू, अब यहांजा रदे रुकना चली, चलो, चलो बाहू, चलो उन्मृ कहा चलो उन्मृ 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 तुम्हे छलपा Kahlo रो मत छलपा हुआ रो मत, रो मत छलपा छलपा रो मत तुझी मेरी कि समझेizi रो मत आज मेरा रोना बुरा लगा तो अब जब मेरा कहेली दिन राजु का गरती थी उस वक्त मेरा खयार नहीं आया कम से कम तोल दास तसली के तो लिगती होते है जाल्पा, जाल्पा, तुम नहीं समझ सकते, मुझे, मुझे पुलीस से हमेशा ड़ लगा है मैंने, मैंने सरकारी रुपाउं का गबन किया था ना कॉस केता है तुमने गबन कि, मैंने वो रुपए उसी दिन चंगरहार बेच कर बड़े बाबु को दे दिये थे जाल्पा, साच, तु क्या, मेरे खिलाब कोई केस नहीं और होता भी तो क्या, मैं सारे सेवर तुमने बार कर ना भेखते थे जाल्पा तुमने पताया तो होता कुछ, मुझे भरोसा तो क्या होता, दिल की बात तो कही होती पर तुमने मुझे कभी अपना नहीं समझा, हमेशा भी गाना समझा, हमेशा भी गाना समझा चाल्वा, जो होगा सो बूल जाओ, अपने बादा करता हूँ, तुम्हें छूदा कभी नहीं जाओगा, तुरी नहीं जाओगा, सच केता हूँ, सिंदी की बाद तुम्हेरे साथ रहोगा चाल्वा, एक बार मुस्कुरा दो, अस तुम्हें मेरी फसन, तुम्हें मेरी फसन, कैसे चला गया, कैसे चला गया, हम पूछते हैं क्या सुम लोग सब सो रहे थे, हम ने तो की जगा पंदरा पंदरा आज में रहे रहे हुए फिर भी मने करकिया, ये आपका इंचिजा में खासा, तुम्हें मेरा मतलब है, ये सब इसकी घबलक से नतीज़ा है, अगर मने तुम्हेरे फीते नहीं उतरवा लिए, अब हम बड़े साथ को क्या जवाब देंगे, कहा उसे तलास करेंगे, वजूर आ गया हो, आ गया कहा चलेगा इसे तुम्हें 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 तो हमारी चांग खुष कर दी, और मा जानते हो के मैं क्या समझा, अमा मैं ती ये समझा, कि तुम्हें शाइद वो बम बाले उठा ले गए, हाँ, हल्फिया कहता हूं, मैं बहुत परेशान हों क्या था, ओ, ओ, खांसाब, माफी चाहता हूं, आएंदा कभी परेशानी नहीं होगा आपको, क्यूंके मैंने फैसला कर लिया है कि मैं ये जूटी कवाई नहीं दूँगा, हम्, बहुत खुद, बहुत खुद, तो गवन के जुन में जेल जाना चाहते हो बच्चू, शौक से जाओ, साथ साल काईदा मशक्क, चक्की, पीसो के बच्चू, चक्की, दरोगा साथ साल क्यूं, सत्रा साल कही है, सत्रा साल, बहुत चक्मा दे चुके आप, मैं अभी अपनी बीबी से मिलकर आया हूँ, उसने सारे पैसे चुका दी है, मेरे खिलाब कोई केस नहीं, और तुम, तुम फरेद देकर मुझसे जुड़ी कवाई दिलवाना चाहते थे, बेगुनाओं का खुन करवाना चाहते थे, आरे भ मुकदमा एकदम मुकमल हो चुका है, और ऐसे में छोड़के जाना, माफ करना कोई शराफत की बात नहीं है, दरोगा साहब, आपके अख्तियारात तो बहुत वसी हैं, कुछ-कुछामद करके ये पेशे भी मुलतरा लीजे, मैं जाता हूँ, नहीं नहीं देखो, भईया, अगर याद रखो, पुलिस को गलत इतला देना बहुत ही संगीन जुर्म है, और इसके लिए तुम्हे अक्तायद हो सकती है, और हाँ, वो तवायफ के घर से जो तुमने गहने चुराए हैं, कौन जी तवायफ है, ये साब तो मादारात में पुछना, सत्रा साल को जाना चा हाँ, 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 ह जालत की कारवाईश रूपी जाए जो ओनर ये गुंडे जो ग्रिफ्तार किये गए हैं इनका सरगना ये है दिनेश ये वो लोग हैं जो पिकटिंग हर्तार और देश बक्ती के नाम पर बलवा करते हैं और पुरमन शेरियों का मन में खलल डालते हैं और अपने जाती मफाद और लालच के लिए लोगों को ढरात इसका नतीजा ये हैं लोग इनसे खौफ खाते हैं इनके खिलाफ जुवान खोलने की हम्मत नहीं रखते हैं इसलिए जब इन लोगों को लार्च साहब के ओपर बंप फैंकने के जर्म गिर्फतार किया गया तो कोई इनके खिलाफ शाहदद देने के लिए तयार नहीं जो पड़ा लिखा है और अपने फर्स को अच्छी तरह से समझता है उसने दिनेश और इसके साथियों को लार्च साहब की सावारी पर बंप फैंकते हो खुद अपनी आँखों से देखा है अब मैं अदालत के रूबरू उस चश्म दीदगवा को पेश करता हूँ रमानाद को पेश किया जाए रमानाद बदे दियानाद हाजिर है योर ओनर ये वही आद्धी है जिसने मुल्दिन दिनेश को लाज साहब पर बंप फैंकते वे देखा था मेरे फाजिल दोस्त को यह अख नहीं पहुंसता कि इल्जाम साबित होने से पहले मेरे मुल्दिन को मुल्दिन टेह कर पुका रहे है अब्जेक्शन सस्टेंड योर ओनर मुझे इस गवाग के साथ जिरा करने का मौका दिया जाए जाए पूसीड गीता बहात रखता हो कि मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा और सच के सवा कुछ नहीं कहूंगा मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा और सच के सवा कुछ नहीं कहूंगा आपका नाम द्रमानाथ आप इन लोगा में से किसी को पहचानते हैं मैं सब को पहचानता हूँ किसी का नाम भी जानते हैं इनका नाम जानता हूँ दिनेश आप इनका नाम कैसे जानते हैं ये मेरे साथ कालोजी में पढ़ा करते थी दिनेश के साथ आपकी है मुलाकात कब हुए थी जी दस दिन पहले सोचिए सोचिए अच्छी तरह सोचिए दस या पंदरा दिन पहले जी नहीं उन्हें रहा हुए तो सुर्फ पांच दिन हुए हैं उसके बाद ये उनसे मुलाकात हुई थी अपकी मुलाकात की जगा हुई थी जी वो मुझे रास्ते में मिल गए थे कौन से रास्ते पर? वो जी यूर आउनर ये बात नोट की जाए कि गवा को ये नहीं मालूम कि उसकी मुलाकात दिनेश के साथ कौन से रास्ते पर हुई थी यूर आउनर मेरे फाजल दोस्त जान बूच कर गवा पर इज़ाम लगा रहे है यूर आउनर कवा को कलकता में आवी चंदी दिन हुए है हला वो इतनी जल्दी रास्तव के नाम कैसी जान जकता है हाँ तो फिर आपको दिनेश कहा ले गया? ये मुझे अपने घर ले गए अपने साथियों से मिलवाया और कहने लगे हमारे दल में शामिल हो जा मैंने पूछा काम क्या करना होगा इन्होंने कहा वक्त आने पर बता दिये जाएगा और आप उस दल में शामिल हो गए जी हाँ तो आप ये नहीं जानते थे कि दिनेश का जल क्या काम करता है जी हाँ मैं नहीं जानता था उसके बाद क्या हुआ एक दिन लाड़ साब की सवारी निकलने वाली थी, दनेश मुझे अपने साथ ले गया, कहाँ, जी वो, कहाँ लेकिया थाओ, एक जगे, जहां बहुत से लोग जमा थे, और सब लोग लाड़ साब की सवारी देखने आयोए थे, फिर उसे मेरे हाथ में एक गोल सी चीज दे द मैं तो धबराकर दुरेश का मुझे लगा, खुसे खुसे में आकर वो चीज मेरे हाथ से चीन दी और लाड़ साब की तरफ फेक दी, एक जोर का धुमा का हुआ, चारो तरफ दुआ ही दुआ हो गया यो ओनर वो वही बम था जिसे लाड़ साहब की जान लेने की कोशिश की गई, अब मैं आदाले से तरफास्त करूँगा पहिन मुझरिमों को इनके जुर्म की कड़ी से कड़ी सदा दी जाए, तके दूसरे लोग देखें, सुनें और इबरत हासल करें ये अदालत मुझरिम दनेश और उसके साथियों को मुझरिम करार देती है, दनेश के साथियों को काले पानी की कैद बामशक्कत, और दनेश को सदा मौत का होकुम दिया जाता है, मुझरिम अगर चाहें, तो पंदरा जिनके अंदर-अंदर बड़ी अधालत में अभीज कर झाल जोगत झाल जोगत जोगत जींगत il बीज़ है all का जर पाल झाल आझा है यो झाल धथई फ्रहा कया? जी झाल झालोल यहां करने क्या कर रहो, चलो हमारी सातों, आलाओ, चलो हमारी सातों Benji Cornel माप किसी लग, मैंने आपको पैजाना नहीं किस मौन से आपने बारे में बता हूँ मैं समझी नहीं यह मसीबत जो आप लोगों पर आये है मेरे पती की वजय से है इसमें आपका क्या दोश्री आईए, अंदर आईए माजी कहा है वो मंदर लेए वो किसी लगी के दिए हैरत से तक रहा है जहाने वगवा मुझे हैरत से तक रहा है जहाने वगवा मुझे अंदर आई आम आज आए यह खतु तुम निचे छोड़ा थे रमानाद, तुम्हारे दिल के दर्ज को मैं अच्छी तरह से जानता हूँ, मैं इंसे गाफिल नहीं हूँ देखो, मैं उम्र में तुमसे बढ़ा हूँ, और तज्रुमे में भी तुमसे बढ़ा हूँ इसलिए मैं जो कुछ भी कहना चाहता हूँ, उससे जरा गोर से सुनू, मेरी तरफ देखो, जरा तवज्यों से सुनू एक बात याद रखना, कोई बीवी अपने शोहर को छोड़ना नहीं चाहती और अगये ये गुसा, नाराजगी, खफ़गी, ये सब तो आपस में होते ही रहता है भई, और भया, नाराजगी के बाद जो प्यार में मज़ा है ना, बस ये समझ लो जैसे, शब तारीक के बाद, सुबह की किरन ये लोग, ये देको इसमें क्या है, वह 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 इसमें बानियां भी है चूड़ियां भी है और चंदन हार भी है और वगएरा वगएरा पूरी सुनार के दुकान है इसमें रमानाथ एक बीवी और क्या चाहती है शोहर और जेवर और अगर ये दोनों उसे मिल जाए तो फिर क्या है यूँ पसिछ जाती है वो समझे ला है अरे हां मुझे खाला है देखो मेरा तो ख्याल है कि तुम जाकर उसे यह आओ आजने आ है अरे हां ले आओ यहां ठीक तो है अरे भइए मकान तुम्हारे पास मोटर गाडी नाुकर चाकर तमामां मञूद है आछने थीख मैंद्सट्रवश जपया यहां और तुम छलकर हो शाओ आउसरा अरे डार को लो गाड़ी तankiर करैंग कासरद कि को शाओने के ऍाओने दब दददा ददा महू अपर जार्पा तुम यहां क्या करने आया हूँ मैं तुम्हे लेने आया हूँ जार्पा मेरे तुम्हारे क्या साथ रह गया है जिंदगी भर का साथ है जार्पा अधर्पा मुझे एची नपरे के लिए चिठी मिल गई है और जानतीवा तुम्हारे के लाया हूँ यह देखो तुम्हे चेंदर हार चाहिए था ना यह देखो चालबा मुझे तुम चाहिए थे जीवन साथी चाहिए था अपना और तुम यह सोगात लेकर आया हो इसमें बेगुनाओं का खूल लगा है बेवाओं के आंसू यतिमों के आहे लगी है मैं तुम्हारे पाप का प्राश्चित करके तुम्हारा बो जलका कर रहे हूँ तुम इसे और लाद रहे हो तुम नहीं जनती हो जनता मैंने कितना लाचार हो कर ये वह दी है तुम्हारे लीए मजबूर हो गया था मैं सख्ती नहीं जै裂 सकते जान दरह दिया आयए थी मेरे लिए अगर तुम पुलीस के हाथों खाह लहाए हो खुखा कर दी अगर तुम्हारे अपने माते से खुन निकलता, तो मैं जान देनी तुम्हारे लिए और तुम ये लेकर हाई हो, ले जाओ इसे, नहीं चाहिए मुझे मैं अपना धर्म जानती हूँ, तुम अपना अराम लेको मर गई जाओ बा तुम्हारे लिए, चले जाओ जाओ कर दो प्रमीं ट्रॉज कर दैने हैं कर दो principle यह कर दो कर दो कर दो कर दो राज्मन झाल जार अई कर दो भाक, कर दो जो आपा करनार्वन करूछना स리 वायाँ कि अधिन कर रहो है अरे बैज जा तहां रहो तर मेरी बात तो सुरो अला हाल विला कुछ अरे दीवाने हो गया तुम्हारी जिंदीकतरे में अभी देखा नहीं और अपीब के फैसले तक तुम्हारी इपासत मेरी जिम्मतारी है समझे ना मुझे फालस की जुरूरता और ना जुम्हारी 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 उजजजए माल जुबीं कैने जुटने, अपासिया泗 में आप नहीं आपां, नहीं आपां! झाल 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 को सुनना नहीं चाहते ये पुलिस की इज़त का सवाल है हुकुमत की इज़त का सवाल है ये मत भूलिये गया भी एक मरहला बाकी है मुल्जिमों ने बड़ी अदालत में अपील किये अगर कहीं उसने अदालत में पहुचकर अपने बैयनात बदल दिये तो हमारा सारा बना-बनाए खेल भी बन जाएगा खान सायब शायर का चपपचपचपचान मारी है वो जहां भी बिले उसे फॉरंग पिरफ्तार कीजिए और अगर भागने की कोशिश करे तो गोली माती देख चाहिए को को कि अञ विन खोनमा उसे हmek administr artificial की बीच प्रह्या kulland वीपथ प्रह्या मतेरिफ देख् समधर के काम भी घ्ले अैए सिर्च खेलो ay कर भाद प्रिच! जर नपाद, पका जड़ नपाद, कर फो नपाद, कर किक कर दो! कौन हो तुम मैं नाम रमना था है हजूर मैं इस बात का इकबाल करने आया हूँ के बंब वाले केस के सिलसरे में जूटी कवाई दे थी दुस्विनों के चाल है मिलॉट मुजिरों के साथ यू कि बदबाशी है यह गलत है मैं सच कहेबा हुजूर मैंने किसी को बं फैंक पे कि वह नहीं देखा मुझे जूटी कवाई देने पर मजबूर कर दिया गया था क्यों मजबूर किया था किस विया किया था यह एक लंबी कहानी है मीलॉट मैं दर्खास करूँगा कि इस आदमी को कहने का मौका दिया जाए इसकी कवाई पर 20 इंसानों की जिन्दगी का दार को तुम क्या कहना चाहते हो प्रसीड आप दा जाए इस जैसाब मैं बहुत मामूली घर का रड़का हूं या दूसरे अलफास में उस दर्म्याने तबके का नमाइंदा हूं जो सफेद मौशी को रखने के लिए दुनिया भर के दुप छेड़ते हैं तन ढटते हैं पेट खाली रह जाता है पेट भरते हैं तन खुल जाता है जिस तरह इस दुनिया में हर इंसान अच्छी जिन्दगी और दौलतमंदी के खौफ देखता है अपने दोस्तों रजीजों के सामने अपने सारूजा रखना जाता है मैं भी इसी तरह के खौफ देखा करता था और इन खौफों के सच में बदलने के लिए और तो कोई तरीका मेरी समझ में नहीं आया अलबता मैं जूट बोलना शुरू कर दिया अपनी हैसिए सिब्बर के बाते करने लगा फिर एक जूट के बाद दूसरा दूसरे के बाद मुझे जूट बोलने की आदत पड़ गई जब मेरी शादी हुई तो मैं अपनी शरीक सिंदगी से भी जूट बोलने लगा मैंने अपने जूट से उसे यकीन दिला दिया कि हम लोग बनीर घर के आत्मी हैं फिर उस एक जूट को निभाने के लिए सौ जूट सौ निभाने क पहाड खड़ा हो गया और एक दिन ये पहाड मेरे सरवर तूट पड़ा इस दर से इस दर से करीज इसके नीचे तब को मर ना जाओ मैं घर से भाग निकला और आज इस अदालब के सामने अपने कुनाओं का इसाब दे रहा हूँ माफ़ चाहता हूं मिलाड अगर आज तक यादमी जूट बोलता रहा है तो आज क्यो सच बोल रहा है इसलिए सच बोल रहा हूँ कि आये जूट मेरे काप नहीं आ रहा है सारी दुनिया के सामने मैं हथ्यारा हो गया दोस्तों की निगाहों में जलील हो गया अगर मेरी बीवी का प्यार नफ़त में बदल गया मैं जिस कदर बद्दाम और रुस्वा हो सकता था हो गया मेरी इज़त खत्ब हो गई मेरे में बड़ा गुला नहीं करूगा जैज साम मैं जूटा जरूर था हत्यारा नहीं था ये लोग मिर्दोश है ये लोग बेगुना है आप मुझे सजा दीजिए मतफाजी के तख्ते बरका दीजिए लेकिन आपने सुआत के लिए कभी जूट नहीं बोलोगा कभी जूट नह तो तुम अपने जुर्म का इक्माल करते हो कि तुमने जूटी कवाई दी थी इसको हिरासत में दे लिया जाए बहुत गोर और फिख्ट के बाद अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि मुसमी दिनेश और उसके सबसाती बेगुना है उन्हें बाज़दद बरी किया जाता है लेकिन मुसमी रमानात को या दालत जूट बोलने के लज़ाम में मुझरुन खेराती है मगर उसकी नेकनियती और मजबूरी को मद्द नदर रखते हुए उसके साथ सबस्दी का बताव नहीं किया जाता उसकी सदा ये है कि अदालत बरखास्त होने तक उसे हिरासत में रखा जाए उसके साथ ही पुलिस को तंबीब की जाती है कि वो गलत मुकदमे बनाकर अदालत के सामने पेश न करे इस हुक्म और फैसले के साथ अदालत बरखास्त की जाती है कि अदालत बरखास्त की जाती है कि अदालत बरखास्त की जाती है झाल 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 झाल